अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सा थोड़ा डिफरेंट स्टाइल का कीमा, जिसे मैं तो कहती हूँ प्याज वाला कीमा। आप चाहें तो इसे खड़े मसालों वाला कीमा भी कह सकते हैं। बढ़िया से झटपट घर पर आसानी से बन जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कीमा आज का बनाते हैं। चलिए सबसे पहले मैंने गरम मसाले जो लिए मैं आपको बता देती हूँ क्या-क्या डालने वाले हैं हम। एक छोटा चाय का चम्मच साबुत ज़ीरा ले लीजिए, दो तेज पत्ता, आधी छोटी चाय की चम्मच काली मिर्च, एक बड़ी डांडी दालचीनी की, एक बड़ी इलायची, तीन चार लौंग, पाँच छः हरी इलायची और एक और आधा मैंने बादियान लिया। ये सारे गरम मसाले हैं और वो जो आसपास आप देख रहे हैं ना, ये बाकी की प्रिपरेशन है, मैं आपको बताती जाऊंगी जैसे आगे आगे हम प्रोसीड करेंगे। एक कढ़ाई या पतीली के अंदर अपने स्वाद अनुसार तेल डाल दीजिए। जो गरम मसाले मैंने अभी बताए थे वो सारे डाल दीजिए और उन्हें तड़तड़ा जाने दीजिए तेल के अंदर। जब अच्छे से तड़तड़ा जाए तो एक प्याज मैंने रफली काट कर रखी थी, स्लाइस करी हुई, ये डाल दीजिए और इसे बार-बार चलाते हुए तब तक फ्राई कीजिए जब तक बस कलर चेंज होना शुरू ही होए, वहाँ तक ही आपने फ्राई करना है। अब थोड़ा सा मैंने फ्राई कर लिया, उसी के दरमियान है ना मैं एक हरी मिर्ची डाल देती हूँ बारीक कटी हुई, ये आप देख सकते हैं। और इसे भी डालकर साथ में ही फ्राई कर लेती हूँ कि प्याज के साथ ही हो जाए ना, मिर्च का फ्लेवर आ जाएगा ना। देख सकते हैं आप प्याज का कलर चेंज होना शुरू ही हुआ है। तो यहाँ मैं अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देती हूँ एक टेबल स्पून और उसे भी डालकर बहुत अच्छे से भून लीजिए। साइड पर मैंने तीन मीडियम साइज़ के टमाटरों को काट कर रखा है। जब अदरक लहसुन भून जाए तो ये टमाटर डाल दीजिए, इसे एक बार चला लीजिए, नमक डाल दीजिए थोड़ा सा कि जल्दी से टमाटर हमारे सॉफ्ट हो जाए। चूल्हा मैंने मीडियम कर दिया है और आधा छोटा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर डाल दीजिए और इसे बार-बार चलाते हुए भून लीजिए। तब तक भूनिए जब तक मीडियम आंच पर, जब तक ये जो टमाटर है ना नम नहीं हो जाते और अच्छे सॉफ्ट और मशी नहीं हो जाते तब तक। आप चाहें तो स्लो आंच करके ढक कर भी टमाटरों को पका सकते हैं, बट मैंने मीडियम आंच करके इसे पका रही हूँ। बार-बार चलाते हुए पकाइएगा अगर आप मीडियम आंच पर पका रहे हैं तो, और इस तरीके से स्पैचुला की मदद से थोड़े प्रेस करते जाइएगा। कुछ मिनटों में तो आप देख सकते हैं अच्छे खासे हो गए, मैश्ड हो गए हैं। तो अब यहाँ पर मैंने डाल दिया आधा किलो कीमा धोया हुआ है अच्छे से और इसे डालकर मिक्स कर लीजिए सबसे पहले तो, और चार पाँच मिनट तक फास्ट आंच पर या मीडियम आंच पर बार-बार चलाते हुए भून लीजिए। जब आप भूनेंगे ना तो पानी छूटने लगेगा, बस वहां तक ही आपने भूनना है, कलर भी चेंज हो जाएगा और पानी छूटने लगेगा। जब इस तरीके से आप देखें पानी छूटने लगा है तो हम थोड़े मसाले, पाउडर वाले मसाले डाल देते हैं। आधा छोटा चाय का चम्मच भुना पिसा जीरा पाउडर डाल दीजिए, आधा छोटा चाय का चम्मच स्पाइसी वाला red chilli powder, आधा छोटा चाय का चम्मच भरकर कश्मीरी red chilli powder, और एक छोटा चाय का चम्मच धनिया पाउडर डाल दीजिए। वैसे मैंने दो बार डाला क्योंकि आधा वाली चम्मच थी ना धनिया पाउडर की। चूल्हा मीडियम पर ही है, मैंने तब से मीडियम पर ही रखा है। आप चाहें तो फास्ट कर सकते हैं और इसे मिक्स कर लीजिए और इसे तब तक भूनिए जब तक है ना ये पानी नहीं सूख जाता, तेल छूटने नहीं लगता और मसाले तब तक इतनी देर में तो भुना जाएंगे। मैंने मीडियम पर रखा है, बार बार चलाते रहिएगा इसे। चलिए अच्छी भून चुकी है, तेल छूट रहा है, हल्का नीचे लगने जा रहा है, तो मैं वन फोर्थ कप पानी डाल देती हूँ। एक बार मिक्स कर लीजिए, स्लो आंच करके इसे ढक कर तकरीबन दस बारह मिनट तक पकने दीजिए या तब तक पकाएं जब तक चिकन नहीं हो जाती कीमा। चलिए बारह तेरह मिनट हो चुकी है और वैसे भी पाँच मिनट पहले हमने भून चुका था पाँच छः मिनट, तो यहाँ चिकन बढ़िया सी गल चुकी है कीमा। तो मैंने चूल्हा कर दिया था बंद, कुछ देर के बाद मैं सर्व कर रही हूँ, तो मैंने कुछ देर के बाद इसका चूल्हा चालू कर दिया है। अब आप उसी समय इसको प्रोसीजर कंटिन्यू कर सकते हैं। चलिए अब हम डाल देते हैं दो टेबलस्पून दही भरकर। ये खट्टी नहीं है, मीठी नहीं है, रूम टेम्परेचर पे दही आप चाहें तो फेंट कर डाल सकते हैं। चूल्हा मीडियम चाहे तो कर सकते हैं आप। और लंबे लंबे बारीक कटी हुई अदरक डाल दीजिए। और यहाँ पर दो मैंने प्याज को स्लाइस करके डाल दिया है और थोड़ी सी हरी मिर्चियाँ, ज़्यादा स्पाइसी वाली नहीं है तो मैंने एक से डेढ़ ली है। आपकी स्पाइसी वाली हो तो कम डालिएगा, कोशिश कीजिए लेस स्पाइसी वाली ही इस्तेमाल करें। और यहाँ आधे नींबू का रस डाल दीजिए। चूल्हा मैंने कर दिया है मीडियम और एक बार चला लेती हूँ मैं इसे। चूल्हा कर दीजिए स्लो आंच। अब आप कहेंगे कि प्याज हमने डाली है दो तो टेस्ट मीठा मीठा हो जाएगा, ऐसा नहीं है। हमने अभी जो दही डाली है और नींबू का रस डाला है और जो स्पाइस डाला है यानी कि हरी मिर्चियाँ डाली है, उससे ये स्पाइस और ये सबसे खटास से ये जो मिठास है ये कट जाएगी, बैलेंस हो जाएगी। थोड़ी सी बारीक कटी हुई kothm यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए। मैं नींबू का रस और आधा डाल रही हूँ, आप आपके स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। मिक्स कर लीजिए, स्लो आंच करके इसे ढककर पाँच मिनट तक दम पर पकने दीजिए। चलिए पाँच मिनट हो चुके हैं और बढ़िया से खुशबू आने लगी है और आप देख सकते हैं क्या मज़ेदार सा तो दिख ही रहा है। तो चूल्हे को कर दीजिए बंद और इसमें खूब सारी बारीक कटी हुई kothm यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए। थोड़े से और जूलियंस डालने हैं आपको अदरक के तो आप डाल सकते हैं। अच्छा, स्पाइस आप आपके स्वाद अनुसार एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने ज़्यादा स्पाइसी वाली मिर्ची का इस्तेमाल नहीं किया है, आप स्पाइसी वाली मिर्ची का इस्तेमाल करेंगे तो स्वाद अनुसार डालिएगा। तो चलिए ये बन गई हमारी प्याज वाला कीमा कहिए या खड़े मसालों वाला कीमा कहिए, बहुत ही लजीज है। मैंने तो पराठे के साथ भर कर मज़ेदार तरीके से खाया है। वैसे पराठों की रेसिपी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। आप ज़्यादा प्याज के फ़ैन नहीं हो तो आप एक मीडियम साइज़ की प्याज को काट कर डाल सकते हो स्लाइस करी हुई। मैंने मोटा-मोटा काट के डाला है, आप थोड़े पतले डालना चाहें पतले डालिएगा, बट प्याज से बड़ा मज़ा आ रहा था, ट्रस्ट मी थोड़ा डिफरेंट टेस्ट लग रहा था, तो ट्राई कर सकते हैं आप बनाकर। अच्छा, अगर आप ये रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगी हो तो एक लाइक तो बनता है, लाइक कर दीजिए। उससे ज़्यादा अच्छी लगी हो तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाली वीडियो की लिंक ज़रूर फॉरवर्ड ही कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।